तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा वुमेन्स कबड्डी लीग का आज के दिन का एकमात्र मैच और टूर्नामेंट का भाई पांचवा मैच जो कि खेला जाएगा Titanic women versus Kukungu club women's के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, बस आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लेना है और वीडियो का कोई भी पार्ट दोस्तों आपको यहाँ से स्किप नहीं करना है, अदरवाइज इसमें आपका ही लॉस हो सकता है। लेकिन अगर आप वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखते हो तो इजीली आप इस मैच में काफी शानदार विनिंग भी करने वाले हो, साथ ही साथ भाई यहाँ पर आप जीएल में भी अच्छी खासी रैंक ला सकते हो। ठीक है, यहाँ पर अगर सबसे पहले बात करें ग्रैंड लीग की तो 15 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है। यहाँ पर इस जीएल में आप अच्छी खासी रैंक लेकर आ सकते हो। यहाँ पर अगर बात करें जो कल के दिन का हमारा मैच था वो हमारे लिए अल्ट्रा क्लीन स्वीप गया था, अभी उसके भी रिजल्ट दिखाऊंगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये 15 लाख रुपए की जीएल है, इसके लिए यहाँ पर आपको प्लेयर्स के बारे में तो बताने वाला हूं, लेकिन जैसे ही मैच की लाइनअप्स वगैरह आउट होंगी ना आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर 6 ग्रैंड लीग की टीम प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, 6 जीएल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। जैसे ही दोनों टीम्स की लाइनअप्स और स्टार्टिंग 7 अनाउंस होगी तुरंत मैं आपको टीम प्रोवाइड करवा दूंगा। अब अगर बात करें भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी दे रखा है, दोनों जगह में से कहीं से भी आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन ज्वाइन आपको करना है सिर्फ लिंक के थ्रू ही, सर्च करके ज्वाइन नहीं करना, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत सारे फेक लोगों ने चैनल बना रखे हैं, तो भाई हो सकता है कि आप किसी फ्रॉड चैनल के चक्कर में फंस जाओ और भाई वहां पर आपका लॉस हो जाए या फिर आपको कोई पैसे वैसे में ठग लिया जाए। तो इसीलिए बोल रहा हूं सिर्फ और सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन वाले लिंक या वीडियो के फर्स्ट कमेंट, दो जगह मैंने लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, वहां से ट्राई कीजिएगा। अगर दोनों जगह का लिंक वर्क ना करे तो भाई आपको कोई वीपीएन इंस्टॉल करना और उसके बाद लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टेलीग्राम का काफ़ी बार सर्वर डाउन होता है, तो वीपीएन कनेक्ट करोगे तो भाई कोई दूसरा सर्वर सर्वर कनेक्ट हो जाएगा, तो वहां से इजीली आप यहां पर टेलीग्राम पर आ सकते हो। अब अगर बात करें भाई यहां पर कल के दिन की विनिंग की, तो यहां पर मैं आपको विनिंग दिखाता हूं। यहां पर आप देख सकते हो हर एक मैच में अच्छी खासी विनिंग हुई है। यहाँ पर जो 1 लाख की मिनी जीएल थी वहां पर भी 90 रैंक हम लेकर आए थे और मात्र और मात्र भाई यहाँ पर कुछ पॉइंट की वजह से रैंक एक नहीं आ पाई थी, लेकिन जो मिनी जीएल थी उसमें भाई रैंक एक हमारी आई थी। यहाँ पर आप देख सकते हो बेहतरीन तरीके से आपको भाई आपको mini GL, small league GL, mini GL हर जगह अच्छी खासी विनिंग करवा रहा है। ठीक है, अब अगर बात करें वुमेन्स के मैच की, तो वुमेन्स का मैच भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो वुमेन्स के मैच में भाई हमने अच्छी खासी यहाँ पर विनिंग की हुई है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो वन साइडेड विनिंग यहाँ पर आपके भाई ने आपकी करवाई हुई है। लगातार आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप दे रहा हूं, इससे ज्यादा और क्या ही चाहिए। तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। अब चलिए भाई यहाँ पर बात करते हैं दोनों टीम्स की स्टार्टिंग 7 की, उसके बाद भाई मैं आपको टीम भी बनाकर दिखा दूंगा अभी स्मॉल लीग की, लेकिन बात तो आखिर में वहीं पे आ जाती है, फाइनल टीम दोस्तों आपको टेलीग्राम पर ही देखने को मिलेगी। तो चलिए दोनों टीम्स की स्टार्टिंग 7 चेकआउट कर लेते हैं।
तो यहाँ से भाई सबसे पहले टाइटैनिक वुमेन्स की स्टार्टिंग सेवन देखें, उससे पहले आपको बता दूं टाइटैनिक वुमेन्स ने भी दो मैच खेले हैं, यहाँ पर कुकुंगू क्लब वुमेन्स ने भी दो ही मैच खेले, दोनों टीम्स ने दो दो मैच खेले। कुकुंगू क्लब वुमेन्स दोनों मैच क्लोज मार्जिन से हारे हैं, टाइटैनिक वुमेन्स एक मैच अच्छे खासे मार्जिन से हार के आई है और दूसरे मैच में क्लोज मार्जिन से विनिंग हासिल की। हालांकि इन्हें जीत नसीब हो गई है और कुकुंगू क्लब वुमेन्स अभी भी पहली जीत की तलाश में रहेगी। यहाँ पर अगर बात करें सबसे पहले टाइटैनिक वुमेन्स की, तो इनकी तरफ से आर नानकुंबा आपको दिखेंगी, जो पहले मैच में जहां पर कंप्लीटली फ्लॉप नजर आई थी, सिर्फ एक ही टैकल कर पाई थी, वही भाई दूसरे मैच में कमाल करके आई है, चार टैकल किए, एक टच पॉइंट निकाला। बेहतरीन प्लेयर है, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। पी अटोरो की बात करें, पहले मैच में जहां कंप्लीटली फ्लॉप रही, क्योंकि पहला मैच काफी बड़े मार्जिन से ये हारे थे, तो दूसरे मैच में इन्होंने अच्छी खासी वापसी की, दो टैकल इन्होंने भी करके दिए थे, तो इन्हें भी आप अपनी टीम में रख सकते हो। वहीं अगर बात करें वी नानतेजा की, तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। टीम की जो ऑलराउंडर सेक्शन में प्लेयर थी वो थी भाई एस कीरा। एस कीरा लास्ट मैच में कंप्लीटली फ्लॉप थी, लेकिन इस मैच में भाई बंदी ने चार टैकल करके प्रूव कर दिया कि मैच खराब था और प्लेयर अच्छी है, ठीक है, तो यानी कि प्लेयर को बैक करना बनता है यहां से। आर नकायुंगो की बात करें तो नकाबुंगो की बात करें तो इन्होंने भी लास्ट मैच में यहां पर आप देख सकते हो स्टार्टिंग सेवन का पार्ट रही थी, बाकी ज्यादा कुछ करने का मौका नहीं मिला। अब बात करते हैं टीम की उन्हीं दो मेन प्लेयर के बारे में जो लास्ट मैच में भी चली और यहां पर भी चली, वो थी भाई यहां पर जे लुबांगो। जे लुबांगो भाई पहले मैच में आप देख सकते हो खतरनाक चली थी यार बंदी, पांच टैकल, पांच टच पॉइंट, चार बोनस पॉइंट, लगातार अच्छी परफॉर्मेंस। दूसरे मैच की बात करें तो यहां पर भाई छह टच पॉइंट, तीन बोनस, दो टैकल इन्होंने करके दिए। बात करेंगे ई अवोरी की, तो पहले मैच में थोड़ी सी एवरेज रही थी बट बहुत अच्छा किया था भाई, सुपर टेन इन्होंने लगाया था, प्लस दो टैकल किए थे, ठीक है, but as compare to second match पहले मैच में थोड़ी सी एवरेज रही थी। सेकंड मैच की बात करें तो यहां पर बंदी ने भाई सब्सटीट्यूट के लिस्ट में से आकर यहां पर ग्यारह टच पॉइंट निकाले, छह टैकल करके दिए, सुपर टेन हाई फाइव एक ही मैच में लगाने वाली प्लेयर ये बन गई इस सीजन की पहली, तो मस्ट पिक रहेगी। पी ओजिल की बात करें तो ये लास्ट मैच में फ्लॉप रही थी और इस मैच में भाई इन्होंने वापसी की, दो टैकल किए, एक टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट इन्होंने भी निकाला हुआ है। इसके अलावा अगर बात करें तो अब पी नकाफू आपको जीएल मिनी जीएल के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर टीम की, तो सामने वाली टीम की भी एक बार बात करनी जरूरी है। तो यहाँ से कुकुंगू क्लब वुमेन्स की बात करेंगे, इनकी तरफ से भाई यहाँ पर सबसे पहले डिफेंस की बात करें तो यहाँ पर एफ नालुंगा आपको दिखेंगी, जो लगातार दोनों मैच में चली तो है लेकिन कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। पहले मैच में सिर्फ एक टैकल किया, दूसरे मैच की बात करें तो वहां पर भी एक ही टैकल किया। बात करें ई नालू सुवाता, ई नालू सुवाता भाई दोनों ही मैचेज में शानदार परफॉर्मेंस देकर आई है। पहले मैच में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं सोलह टच पॉइंट, चार बोनस पॉइंट, यानी कि बीस तो रेड पॉइंट प्लस छह टैकल इन्होंने निकाले थे। दूसरे मैच की बात करें तो यहां पर भी बंदी ने अच्छा काम किया, तीन टैकल, चार टच पॉइंट, नौ बोनस पॉइंट, बेहतरीन परफॉर्मेंस इन्होंने दी हुई है। इसके अलावा यहाँ से अगर बात करें तो औरतों को स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं नजर आ रहा। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो बी नाकी वाला पहले मैच में कुछ खास नहीं कर पाई थी, यहाँ पर भाई ये बंदी ने हमें ईजिली विन करवाया। यहाँ पर सिर्फ 58% सिलेक्शन था और इन, इनको है ना मेरी स्मॉल लीग की टीम में कोई नहीं लेके आया, मतलब मेरे ओपोनेंट जितने भी मैंने कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे उसमें किसी एक ओपोनेंट की भी स्मॉल लीग की टीम में नहीं थी। अब अगर बात करें तो यहाँ पर इन्होंने चार टच पॉइंट निकाले, चार बोनस निकाले, दो टैकल के, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी हुई है। बात करेंगे भाई रेडिंग सेक्शन की तो यहां से भाई ओतुआ से मैंने क्या बोला था भाई, मेरी वीडियो देख लो एक बार जाके, मैंने क्लियरली बोला था भाई यहाँ पर कि पहले मैच में बंदी जरूर फ्लॉप रही है, लेकिन भाई प्लेयर बहुत शानदार है, बैक कीजिएगा। और जिन्होंने हमने इन्हें स्मॉल लीग में भी लिया था और जिन्होंने इन्हें बैक किया होगा ना वन साइडेड विनिंग की होगी, नो टच पॉइंट, तीन बोनस पॉइंट, दो बंदी ने टैकल करके दिए। इसके अलावा अगर बात करें तो एम एम अविको की बात करें, जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा और यहाँ पर जीएल मिनी जीएल में हंड्रेड परसेंट ट्राई कीजिएगा। ये जब जब स्टार्टिंग सेवन में रहे ना भाई, इनको कैप्टन एक टीम में बना दीजिएगा अगर आप छह टीम बना रहे हो तो। उसका एक रीजन है क्योंकि प्लेयर बहुत फाड़ू प्लेयर है, बहुत गजब की प्लेयर है, लेकिन अभी चल नहीं रही है, वो एक अलग बात है। जीएल में किसी भी दिन आपको रैंक एक लाकर दे सकते हैं अकेले दम पर, बहुत ही शानदार प्लेयर है, बैक कीजिएगा। वहीं अगर बात करें भाई जे ना, नालू वामा का, तो जे नालू वामा ने यहाँ पर भाई दो परसेंट सिलेक्शन था, कुछ खास नहीं किया, लेकिन परफॉर्मेंस ठीक ठाक कर दी। यहाँ पर तीन टैकल निकाल कर दिए, बहुत ही शानदार प्लेयर रही, ट्राई कर सकते हो। अब अगर बात करें भाई टीम की तो चलिए मैं आपको टीम बना के दिखाता हूँ। यहाँ से जे लुबांगो, ई अवोरी, पी ओजिल तीनों को मैं अपनी टीम में रखूंगा, लेकिन पी ओजिल को रखूंगा तो भाई यहाँ से हमारी मेन प्लेयर अभी भी ड्रॉप हो जाएगी जो कि है ओतुआ से। ओतुआ से पहले मैच में फ्लॉप रही, उसके बाद चली। अब यहाँ पर अगेन मैं तो भाई बैक करने वाला हूँ इसको, ठीक है। अगर जिनको सेफ जाना है वो पी ओजिल के साथ जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे। यहाँ पर अगर बात करें तो दोनों टीम्स की तरफ से कुछ बड़ी प्लेयर नहीं दिखेंगी। यहाँ पर अभी के लिए मैं सिर्फ बी नाकी वाला को टीम में रख रहा हूँ। यहाँ पर अगर बात करें तो ई नालू स्वाता, आर नान कुंबा को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ और इसके अलावा पी अटोरो को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ, ठीक है। अगर आप चाहो तो एफ नालुंगा को भी अपनी टीम में रख सकते हो, बट मैं अभी के लिए ट्राई नहीं कर रहा। कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी जो मेरी रहेगी ना वो यहाँ से रहेगी भाई ई नालू स्वाता के लिए। वीसी की बात करें तो वीसी में जे लुबांगो को बना रहा हूँ। अगर आप चाहो तो सेफ्टी के लिए बी नाकी वाला या फिर ई अवोरी, इन दोनों को सी वीसी ट्राई कर सकते हो। टीम प्रीव्यू की अगर बात करें तो स्मॉल लीग की टीम आपके सामने भाई ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल है। इस टीम में कब चेंज होगा, जब या तो कोई प्लेयर नहीं खेलेगी या कोई अच्छी प्लेयर नई प्लेयर को टीम स्टार्टिंग सेवन में उतार दे, तो इनमें से किसी एक को ड्रॉप करके उसको हम ट्राई करेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। छह ग्रैंड लीग की टीम प्लस स्मॉल लीग की फाइनल अपडेटेड टीम टेलीग्राम पर मिलेगी। फिर से याद दिला दूं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।